नमस्कार बच्चों, आपका P N M R C E learning classes में फिर से स्वागत है। आशा करती हूँ आप सब आनंद में होंगे और स्वस्थ होंगे। आज हम विषय हिंदी इकाई नंबर एक, पत्र एवं डायरी लेखन, इस इकाई को आज हम समझेंगे। ये देखिए, आपका क्रम संख्या एक, इकाई है पत्र एवं डायरी और प्रकार है पत्र और पृष्ठ क्रमांक है एक। देखो बच्चों, संबंधियों, मित्रों और परिवारजनों को लिखे जाने वाले जो पत्र होते हैं वो अनौपचारिक पत्र कहलाते हैं और कभी-कभी हमें विभिन्न अधिकारियों को भी पत्र लिखने की आवश्यकता पड़ जाती है, तो ये औपचारिक पत्र कहलाते हैं। आजकल टेलीफोन द्वारा, ईमेल द्वारा, इंटरनेट, मोबाइल फ़ोन आदि द्वारा भी ये कार्य किया जाता है, परंतु फिर भी पत्रों का महत्व कम नहीं हुआ। पत्रों के द्वारा विस्तार से हम अपनी बात व्यक्त कर सकते हैं और पत्रों के द्वारा अपने विचारों को प्रेषित करना, प्रेषित करना भेजना अन्य साधनों की अपेक्षा सस्ता है और अधिकारियों तक अपनी बात पहुंचाने या शिकायत करने या आवेदन या प्रार्थना आदि के लिए केवल पत्रों का ही सहारा लिया जा सकता है, अन्य साधनों का नहीं। अब इस इकाई में देखिए आपको औपचारिक और अनौपचारिक दोनों प्रकार के पत्र दे रखे हैं। सबसे पहले देखो आपका है निमंत्रण पत्र, जो जन्मदिन के अवसर पर उपस्थित रहने के लिए मित्र को निमंत्रण पत्र लिखा जा रहा है। अब यहाँ पे देखिए साहिल शाह अपने मित्र स्नेहल को अपने जन्मदिन पर आने के लिए निमंत्रण पत्र लिख रहा है। तो सबसे पहले देखो बाईं तरफ उसने अपना पता लिखा है, उसके बाद नीचे अपने मित्र को संबोधित करते हुए प्रिय मित्र स्नेहल सप्रेम स्मरण, और साथ ही वो लिख रहा है कि तुम्हें जानकर खुशी होगी कि अगले रविवार को मेरा जन्मदिन है और इस बार तो छुट्टी के दिन ही मेरा जन्मदिन है, इसलिए मैं अपने सभी मित्रों को बुलाना चाहता हूँ और उन सबको आज ही निमंत्रण भेज रहा हूँ। और साथ ही वो लिख रहा है तुम जानते ही हो कि सालगिरह का दिन कितने आनंद का दिन होता है, उस दिन हमारे कई रिश्तेदार भी यहाँ आएंगे, विपिन, साजिद, प्रशांत, सानिया आदि सब अवश्य आएंगे। अभी देखो ये सब उसके मित्रों के नाम है और चाहता है कि तुम भी उस दिन यहाँ जरूर आओ, यदि तुम नहीं आओगे तो हम सबको बुरा लगेगा और हम उस दिन सारा दिन आनंद में बिताएंगे और दिन भर भोजन, जलसा, खेल आदि होगा और रात में हम सिनेमा भी देखने जाएंगे। और मुझे आशा है कि तुम इस अवसर पर ज़रूर आओगे और मेरा उत्साह और आनंद बढ़ाओगे। अब देखो यहाँ पे साहिल अपने मित्र को जन्मदिन का निमंत्रण भेज रहा है और साथ साथ ही जन्मदिन पे कौन कौन आएंगे वो भी लिख रहा है और साथ साथ ही जन्मदिन के अवसर पर क्या क्या किया जाएगा वो सब वो पत्र लेखन में लिख रहा है। और साथ ही ये भी आशा रख रहा है कि शुभ अवसर पर उसका मित्र जरूर आएगा और उसके उत्साह और आनंद को और भी आगे बढ़ाएगा।
और अंत में वह अपने मित्र के माता पिता को सादर चरण स्पर्श लिख रहा है और साथ ही उसके मित्र के छोटे भाई कमल और उसकी बहन संगीता को प्यार और तुम्हारे आगमन की प्रतीक्षा करूँगा, आगमन मतलब आने की। और अंत में उसका नाम तुम्हारा मित्र साहिर शाह। अब देखिए उसके बाद आपका दूसरा पत्र यहाँ पे बधाई पत्र दे रखा है। अब यहाँ पर स्नेहल अपने प्रिय मित्र साहिल शाह को पत्र लिख रहा है उसके जन्मदिन की बधाई पर। सबसे पहले बाएं तरफ देखो, उसका पता लिखा है शांति सदन रावपुरा बड़ौदा, और उसके बाद तारीख लिखी है और सन लिखा है। अब देखिए यहाँ पे जो तारीख और सन है, ये जिस समय हम जब पत्र लिखते हैं तो उस दिन की तारीख और उस जिस वर्ष हम लिखते हैं तो वो वर्ष लिखा जाता है। और यहाँ पे आपकी पुस्तक में 10 अगस्त 2011 लिखा है, परंतु अभी हमारा 2020 चल रहा है, तो ये उस समय का लिखा पत्र है, इसलिए यहाँ पे आपको 10 अगस्त 2011 का वर्ष भी मिल रहा है, तारीख भी 10 अगस्त मिल रही है। लेकिन जब हम पत्र लिखेंगे तो उस जब भी आप पत्र लिखो तो उस समय जिस समय पत्र लिख रहे हैं तो उस समय की तारीख और उस समय जो वर्ष चल रहा है वो आपको लिखना होता है। अब देखिए अपने मित्र को संबोधित करते हुए लिख रहा है, प्रिय मित्र साहिब सप्रेम स्मरण, स्मरण मतलब याद। अब देखो यहाँ पे लिख रहा है कि कल ही तुम्हारा पत्र मिला और हम बहुत खुश हुए और तुम्हारी सालगिरह का निमंत्रण भी मिला, सालगिरह जन्मदिन का, और ये जानकर हमें विशेष प्रसन्नता भी हुई कि कल तुम्हारी सालगिरह। अब देखो अपने मित्र को लिखकर बता रहा है कि कुछ दिनों से उसकी माँ बीमार रहती है और उनके पिताजी को भी सुबह दस बजे ही दफ्तर जाना पड़ता है, और जो उसकी छोटी बहन है दर्शना, उसको भी सुबह स्कूल जाना पड़ता है और वो बहुत छोटी है, इस कारण घर का बोझ उस पर ही है। घर का बोझ मतलब घर की जवाबदारी। और वो साथ ही लिख रहा है कि अब तुम ही कहो कि सारा बोझ किसको सौंप कर तुमसे आ मिलता। अब साथ ही लिख रहा है कि मेरा दिल तो बहुत होता है इस शुभ अवसर पर उठकर तुम्हारे पास आ जाऊं, परंतु घर की स्थिति का विचार करके विवश हो जाता हूँ, विवश मतलब मजबूर हो जाता हूँ और मन करते भी मैं तुम्हारे पास नहीं आ सकता। अब साथ ही अभी देखो लिख रहा है कि अब तो तुम एक साल और बड़े हो गए हो और इस अवसर पर मैं तुम्हें बधाई क्यों ना दूँ। और साथ ही लिख रहा है मैं तो चाहता हूँ कि बार बार तुम्हारी सालगिरह आया करे और हमें खुशियाँ मनाने का मौका मिले। इस मंगल अवसर पर, मंगल मतलब शुभ अवसर पर उपस्थित न रह सकते हुए भी मेरे दिल में तुम्हारे लिए शुभकामना है और मैं चाहता हूँ कि ईश्वर तुम्हें चिरंजीव रखे, चिरंजीव मतलब दीर्घायु, और तुम्हारा नया वर्ष शुभदायी हो। और अंत में तुम्हारा मित्र स्नेहल। अब देखो बच्चों पेज नंबर थ्री में आपका थर्ड पत्र है आश्वासन पत्र। अब ये पत्र है खेल महाकुंभ में असफल, अच्छा प्रदर्शन नहीं करने पर सखी को आश्वासन पत्र। देखो बच्चों, आश्वासन पत्र मतलब दुखी व्यक्ति को धीरज देने की क्रिया या भाव, या किसी को आशा दिलाने की क्रिया। अब यहाँ पे देखिए अवनी अपनी सखी स्मृति को पत्र लिख रही है, जो खेल महाकुंभ में असफल रही है। अब सबसे पहले बाईं ओर देखो, उसका पता लिखा हुआ है, मातृ छाया स्टेशन रोड, कालपुर, अहमदाबाद, फिर तारीख लिखी है, सन लिखा है। अब अपनी सखी का नाम, प्रिय सखी जागृति, सप्रेम स्मृति। अब देखो यहाँ पे लिख रही है कि तुम्हारे पिताजी के फ़ोन द्वारा उसे पता चला कि खेल महाकुंभ में चक्र फेंक प्रतियोगिता प्रतियोगिता मतलब कंपटीशन में तुम असफल रही हो। तो इस समाचार से मुझे बहुत दुख हुआ कि तुम्हारा इस प्रतियोगिता में अच्छा प्रदर्शन नहीं रहा। और साथ ही वो लिख भी रही है कि हमने तुमसे बहुत आशा लगा रखी थी कि तुम ज़िले में प्रथम आओगी। देखो फिर वो लिख रही है, प्रिय सखी, खेल में हमेशा जीतना ही महत्वपूर्ण नहीं होता। अब जो कुछ होने वाला था हो गया, इसलिए उसका शोक न करना चाहिए। शोक मतलब दुख, और इस असफलता से निराश भी नहीं होना चाहिए। असफलता भी सफलता का सोपान है। देखो सोपान का मतलब होता है सीढ़ी। कई बार हम जीवन में कई बार असफल होते हैं, तो असफलता भी हमें जीवन में बहुत कुछ सिखाती है। तो इसी तरह असफलता भी सफलता का क्या है, सोपान है। सफलता उन्हीं के चरण चूमती है जो अपने ध्येय प्राप्ति के मार्ग में डटे रहते हैं। मतलब असफलता से घबरा के पीछे नहीं हटते। यहाँ पे वो उसे समझा रही है अपनी सखी को। अब निराश या हतोत्साह होने से कोई फायदा नहीं है। मतलब अब तुम्हें निराश नहीं होना चाहिए और तुम्हारा हतोत्साह, हतोत्साह मतलब जिसका उत्साह खत्म हो गया, तुम्हें अपना उत्साह भी खत्म नहीं करना चाहिए। और मैं चाहती हूँ कि अब तुम दुगने उत्साह से अभ्यास करो, मतलब प्रैक्टिस करो, तो अगले साल तुम्हें अवश्य सफलता मिलेगी। और तुम अपने ज़िले में ही नहीं, अब देखो उसकी सखी उसे क्या लिख रही है कि सिर्फ तुम ज़िले में ही नहीं, गुजरात में भी प्रथम आओगी। और साथ ही वो लिखती है कि मुझे आशा है कि तुम मेरी बात मानोगी और अपने अभ्यास में मनोयोग से लग जाओगी। मनोयोग से मतलब मन से, एकदम मन से प्रैक्टिस करने तुम लग जाओगी। और अंत में तुम्हारी सखी अवनी। अब देखो बच्चों, चौथा पत्र आपका है अनुमति पत्र। प्रवास में जाने की अनुमति के लिए पिता को पत्र। अब देखो यहाँ पे प्रवास में जाने के लिए एक पुत्र अपने पिता को पत्र लिख रहा है। अब देखिए पहले बाईं ओर पता लिखा है, जीवन भारती छात्रालय, स्टेशन रोड, दाहोद, फिर तारीख है। अब संबोधन शब्द क्या है, अब पुत्र अपने पिता को पत्र लिख रहा है, इसलिए यहाँ पे संबोधन शब्द आएगा पूज्य पिताजी, और अभिवादन शब्द आएगा सादर प्रणाम। पिताजी हैं इसलिए प्रणाम, सादर प्रणाम। अब यहाँ पे वो लिख रहा है, आपका पत्र मिला और सबकी कुशलता जानकर बड़ी खुशी हुई, आप मेरी जरा भी चिंता ना करें। देखो बच्चों आगे वो लिखता है कि आपको सूचित करते हुए मुझे खुशी हो रही है कि हमारी कक्षा के सभी विद्यार्थी अगले महीने की सत्रह तारीख को अजंता एलोरा की गुफाएं देखने जाने वाले हैं और मैं भी उस प्रवास में सम्मिलित होना चाहता हूँ, मतलब जाना चाहता हूँ। और स्कूल बस की व्यवस्था की गई है जाने के लिए, और ये प्रवास तीन दिन का रहेगा और उसमें आठ सौ रुपये का खर्च आएगा।
और इस प्रवास में बहुत से दर्शनीय स्थल देखने को मिलेंगे। दर्शनीय मतलब देखने लायक स्थल। और मेरे सभी साथी, अब उसने अपने दोस्तों के यहाँ पे नाम भी बताए हैं, मनीष, साहिल, श्रेया, जाकिर, वहीदा, गुरमीत और डेविड भी इस प्रवास में जाने वाले। तो मैं भी इस प्रवास में शामिल होना चाहता हूँ, जाना चाहता हूँ। तो आप पत्र द्वारा इस प्रवास के लिए मुझे अनुमति देने और आठ सौ रुपये मनी ऑर्डर से भेजने की कृपा करें। अब देखो, ये अनुमति मांग रहा है अपने पिता से कि हमारे कक्षा के सभी विद्यार्थी सत्रह तारीख को अजंता एलोरा की गुफाएं देखने जाने वाले हैं और मैं भी उनके साथ जाना चाहता हूँ। तो आप कृपा करके मुझे अनुमति दें और आठ सौ रुपये मनी ऑर्डर से भेजने की कृपा करें। और अंत में अपनी माता जी को सादर प्रणाम लिखता है और अपनी छोटी बहन को प्यार। और अंत में आपका आज्ञाकारी पुत्र रमेश। देखो बच्चों, ये जो हमने चार पत्र आज समझे, ये सभी पत्र अनौपचारिक पत्र थे और ये चारों पत्र आपको अपनी हिंदी की सी डब्ल्यू में लिख लेने हैं। और इसके बाद के तीन पत्र हैं वो हम पार्ट नंबर टू में समझेंगे। आज के लिए इतना ही, नमस्कार।